हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल NP teaching classes में। दोस्तों, आज हम लेके आए हैं शिक्षक भर्ती 2019 पर्यावरण शिक्षण शास्त्र महत्वपूर्ण 35 प्रश्न हैं। प्रैक्टिस सेट दो के अंतर्गत रहेंगे दोस्तों। दोस्तों, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, यहाँ से आपको एक दो क्वेश्चन मिल सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे तथा बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको शीघ्र ही मिल सके। चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, सहकारिता की प्रथम पाठशाला किसे कहा, किसे माना गया है? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये माना गया है परिवार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है और इसका दूसरा क्वेश्चन है, बालक के सामाजिकरण में निम्नलिखित में से किसकी भूमिका होती है? तो यहाँ पे उपयुक्त सभी की भूमिका होती है, डी ऑप्शन सही होता है। और पहला है विद्यालय, दूसरा सार्वजनिक स्थल, तीसरा सार्वजनिक संस्था, उपयुक्त सभी की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक संपत्ति के संरक्षण का उत्तरदायित्व किस पर है? ऑप्शन है नागरिक सरकार और तीसरा नागरिक एवं सरकार। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन तीसरा सही होता है, यहाँ पे नागरिक और सरकार दोनों का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से यह कथन किसका है कि पशु एक सामाजिक, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है? तो ये ये कहा था हमारे अरस्तु महोदय ने। सेकंड ऑप्शन सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला की संज्ञा निम्नलिखित में से किसे दी जाती है? तो ये दी जाती है परिवार को। पहला ऑप्शन सही होता है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिवारिक संबंधों को मजबूत किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है आपसी मतभेदों को दूर करके। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एकल परिवार का क्या गुण गुण होता है? तो ये होता है व्यक्तित्व के विकास का अवसर। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से संयुक्त परिवार एक संयुक्त परिवार का एक गुण नहीं है। तो इसमें संयुक्त परिवार में आलस्य का अभाव गुण ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से परिवार किसका एक संघ है?
तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सामाजिक जीवन का आधार क्या होता है? तो ऑप्शन है अनुशासन, सहयोग, सहिष्णुता, ये सभी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस रूप में किसी व्यक्ति की मनोदशा पर पारिवारिक वातावरण का प्रभाव पड़ता है? तो ये पड़ता है शारीरिक विकास, मानसिक विकास, चरित्र विकास, उपयुक्त सभी सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्न में से परिवार का परिवार का प्रकार है। तो ये ऑप्शन उपयुक्त सभी आपका सही हो जाएगा। पितृवंशी परिवार, विवाह पद्धति और निवास स्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवार निर्माण का दायित्व तो होता है। तो ये होता है पति पत्नी का। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज निम्न में से किस पर आश्रित होता है? ऑप्शन है आपके पास व्यक्ति, देश, शहर, युवा। तो ये आश्रित होता है व्यक्ति पर। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया था? तो ये बनाया था कुत्ता को। ऑप्शन बी सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य भारत में सबसे पहले कहाँ बसे थे? तो ये बसे थे सब सप्त सिंधु प्रदेश में। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल क्या थी? तो ये थी गेहूँ। कहीं कहीं किताबों में जौ भी दिखाई पड़ता है, तो यहाँ पे ऑप्शन गेहूँ सही माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलिफेंटा गुफा मंदिरों का निर्माण किसके समय में हुआ था? तो ये हुआ था राष्ट्रकूट के समय में। ऑप्शन डी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था नरसिंह वर्मन प्रथम ने। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? तो ये बनवाया था शाहजहां ने। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जल पाया जाता? तो ये पाया जाता है इकहत्तर प्रतिशत भाग पे। सी ऑप्शन सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा महासागर क्या है या कौन सा है? तो ये है प्रशांत महासागर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊँचा जल प्रताप क्या प्रपात क्या है? तो ये है एंजिल। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन है, विश्व में चावल का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? तो ये है चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में चाय का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन है? तो ये है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में केले का सबसे ज़्यादा उत्पादक करने वाला देश कौन सा है? तो ये है भारत। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, विश्व की सबसे ऊँची सड़क कौन सी है? तो ऑप्शन आपके पास में काराकोरम राजमार्ग और दूसरा ऑप्शन है ट्रांस पैसिफिक मार्ग, ले मनाली मार्ग, उपयुक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दक्षिण की गंगा यानी दक्षिण भारत की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है गोदावरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी नदी, ये गंगा नदी भारत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊँचा जल प्रपात कौन सा है? तो ये जोग भारत का सबसे ऊँचा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्न में से रबी फ़सलों का चयन कीजिए। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, एक, दो और पाँच, ये रबी में बोई जाती हैं। नेक्स्ट है, केसर का सर्वाधिक उत्पादक किस राज्य में होता है? तो ये होता है आपका जम्मू कश्मीर में सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बंदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आज का अंतिम क्वेश्चन, भारत में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान कौन सा है? तो ये है जैसलमेर का। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे तथा इस वीडियो को अपने फ्रेंड दोस्तों को सर्किल फ्रेंड दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर देंगे। और चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।